हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब दोस्तों? संडे का खास दिन है और आज के दिन बहुत सारी पूजा पाठ की बात ना करते हुए कुछ हल्की हल्की ज्योतिष की बातें हम करते हैं। हमारे हाथ की रेखाओं की बात करते हैं जो हमारे जीवन के बहुत सारे राज खोलती है। इसलिए कहा जाता है हर किसी को हथेली नहीं दिखानी चाहिए, क्योंकि कुछ लोग होते हैं जो लकीरों को चुरा लेते हैं। लकीरें हम बदल नहीं सकते, लेकिन आने वाले समय के बारे में अंदाज़ा लगा करके सावधानियों को ज़रूर बरत सकते हैं। हमारे हाथ की लकीरें, हमारे हाथ के उभरे हुए भाग, इन सब का ज्योतिष में बहुत बड़ा महत्व होता है। हथेलियों में उंगलियों के नीचे का जो भाग होता है उसको हम पर्वत कहते हैं और इन्हीं पर्वतों के द्वारा आप अपने और दूसरों के स्वभाव की विशेषताओं को जान सकते हैं। आज हम बात करेंगे इन पर्वतों की। पर्वतों में भी सूर्य पर्वत की हम बात करेंगे। सबसे पहले समझ ले, पर्वतों की स्थिति अलग-अलग स्थानों पर बनती है। हथेली में गुरु होते हैं, शनि होते हैं, सूर्य, बुध उंगली के नीचे के हिस्से में रहते हैं और जो मंगल होते हैं वो तर्जनी और अंगूठे के बीच होते हैं। जो शुक्र पर्वत होता है वो अंगूठे के नीचे होता है। जो चंद्र पर्वत होता है वो कनिष्ठिका उंगली के नीचे और कलाई के ऊपर वाले भाग में माने जाते हैं। जो हमारी हथेली की रेखाएं हैं, जो पर्वत हैं, उन पर अगर निशान होते हैं तो वो भी बहुत महत्वपूर्ण होते हैं और इन पर्वतों का उन्नत होना उसके शुभ प्रभावों में वृद्धि करता है। इसके साथ अगर इस पर कुछ शुभ निशान हो तो वो सोने पे सुहागा कहलाता है। और आज हम बात करेंगे यश, मान, सम्मान, धन आदि जिसके कारक सूर्य देवता हैं। सूर्य पर्वत की हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले नज़र डाल लेंगे बाकी पर्वत कौन-कौन से होते हैं और इनका हमारी लाइफ में क्या रोल है। सबसे पहले बात कर लेते हैं चंद्र पर्वत की, जो मणिबंध या यानी जो हमारी कलाई है उसके ऊपर और हथेली के बाएं भाग के नीचे का क्षेत्र होता है, इसको चंद्र क्षेत्र हम बोलते हैं। और चंद्र पर्वत जिसका उच्च होता है वो मनुष्य कल्पनाशील, संवेदनशील, कवि, कलाकार, साहित्यकार, सौंदर्य प्रेमी होता है। गंभीर क्षेत्र मानसिक चिंता और चंचल बुद्धि को प्रकट करता है और इस क्षेत्र में अगर कोई रेखा हो जो शुक्र पर्वत तक पहुंच जाए तो विदेश यात्रा यात्रा के योग बनते हैं। इसी प्रकार इस क्षेत्र में यदि मंगल द्वितीय तक पहुंचने वाली रेखा हो तो विदेश यात्रा के योग बनते हैं। मंगल क्षेत्र की हम बात करते हैं, दूसरा पर्वत जो गुरु पर्वत के नीचे होता है और बुध और चंद्र क्षेत्र के बीच मंगल पर्वत होता है, यानी हमारी हथेलियों के सेंटर में। मंगल हमारी भौतिक स्थिति, हमारी मानसिक स्थिति को दर्शाता है और मंगल का सामान्य गुण अगर हो तो बल, साहस, निर्भयता आदि होते हैं। रक्त को उत्तेजित करता है, ऐसे व्यक्ति कठिनाई से विचलित नहीं होते हैं। आलोचना सुनना पसंद नहीं करते, जल्दी गुस्सा हो जाते हैं, दृढ़ स्वभाव के होते हैं। अति विकसित जो क्षेत्र होते हैं, बहुत ज़्यादा अगर ये क्षेत्र ऊंचा हो तो उग्र स्वभाव का प्रतीक होते हैं। और मंगल द्वितीय वाले व्यक्ति बुद्धिमान, मेधावी और वैज्ञानिक होते हैं।
जो बुध क्षेत्र वाले होते हैं, यानी जो हमारी कनिष्ठिका उंगली है, सबसे छोटी उंगली, उसके नीचे के ऊपरे उभरे हुए भाग को बुध क्षेत्र हम कहते हैं। और बुध का स्वभाव दृष्टि सजग रखने का है। बुध क्षेत्र के उभरे भाग वाले व्यक्ति यात्रा अधिक करते हैं। ऐसे व्यक्ति वाक शक्ति यानी बोलने की शक्ति में प्रखर होते हैं, लेकिन उनका मन अस्थिर होता है। व्यापार हो, व्यवसाय हो, ये पर्वत इसमें लाभ दिलाता है। इस पर्वत पर अगर तीन रेखाएँ आपकी खड़ी हुई हो तो मनुष्य चिकित्सीय यानी मेडिकल क्षेत्र में यश पाता है और दबा हुआ पर्वत अगर होता है तो ये विवेकहीनता यानी कैरेक्टरलेसनेस का और भी चरित्रवान नहीं होता इंसान, ये प्रॉब्लम होती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं गुरु क्षेत्र की, जो तर्जनी के मूल के नीचे वाला भाग है, यानी गुरु पर्वत क्षेत्र इसको हम कहते हैं। अगर ये क्षेत्र उभरा हुआ है तो मनुष्य उत्साह युक्त, स्वतंत्र प्रकृति का आदर्शवादी, विचारवान और सोशल होता है। ऐसे व्यक्ति विवेक और बुद्धि का बहुत उपयोग करते, गुरु होता ही ऐसे हैं, गुरु जो हमें शिक्षा देते हैं, गुरु शासक होते हैं, ऐसे लोग धर्म गुरु शिक्षित होते हैं, उद्योगपति बनते हैं। अधिक अगर उभरा हुआ हो तो भी दिक्कत होती है। अधिक कोई भी चीज़ उभरी हुई हो तो इस गुरु अगर उभरा हुआ ज़्यादा हो तो मनुष्य घमंडी होता है और स्वयं के सामने सभी को तुच्छ समझता है। यदि पर्वत दबा हुआ हुआ होता है तो ये भी दिक्कत होता है, कार्यों में उलझने वाला, दुर्भाग्य को पाने वाला होता है। बात कर लेते हैं हम शुक्र की दोस्तों। शुक्र यानी लग्जरी इन लाइफ, अंगूठे के मूल से जीवन रेखा तक जो फैला हुआ ऊँचा गद्दीदार जो हमारा मांसल भाग होता है उसको हम शुक्र कहते हैं। पर्वत अगर शुक्र पर्वत ऊँचा हो तो मनुष्य का स्वास्थ्य, सौंदर्य, प्रेम, संतान सुख, इन सब में वो लाभदायक लाभ प्राप्त करता है। और ऐसा व्यक्ति दयावान होता है, कला संगीत का प्रेमी होता है। अति विकसित हो तो प्रेम संबंधों की ओर संकेत करता है। और अगर ये फ्लैट होता है, सपाट होता है, समतल होता है तो मनुष्य में आध्यात्मिकता की तरफ ज़्यादा झुकाव होता है। पर्वत अगर स्त्री के हाथ में बहुत उभरा हुआ हो तो ये काम वासना का प्रतीक माना जाता है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं दोस्तों शनि के क्षेत्र की। मध्यमा के मूल में मध्य हृदय रेखा तक फैले क्षेत्र को हम शनि पर्वत कहते हैं। बहुत उभरा हुआ नहीं होता है ये, यूजुअली अगर उभरा हुआ हो तो मनुष्य एकांत प्रिय होता है, भाग्यवादी होता है, गंभीर होता है, दूरदर्शी होता है, आध्यात्मिक होता है और परिश्रमी होता है। उच्च पर्वत वाले गंभीर स्वभाव के होते हैं। अगर कुछ नहीं मिलता उनको लाइफ में अच्छा, उनके मनपसंद लायक, तो वे चिढ़ जाते हैं, थोड़े शंकालु स्वभाव के होते हैं, पारिवारिक व्यक्तियों के साथ संबंध स्थापित नहीं कर पाते। अधिक उभरे हुए पर्वत वाले व्यक्ति उदासीन, अध्यात्म, अध्यात्मवादी और दार्शनिक बताए जाते हैं। अगर ये दबा हुआ होता है तो मनुष्य को जीवन में दुर्भाग्य का सामना करना पड़ता है।
आज हम बात करने वाले हैं सूर्य क्षेत्र की। सूर्य क्षेत्र और इस पे कौन-कौन से निशान हमारे लिए जीवन में क्या लेके आते हैं। अनामिका के नीचे का जो मांसल भाग होता है इसको सूर्य क्षेत्र हम कहते हैं। अनामिका उंगली के नीचे मूल में और हृदय रेखा के ऊपर का भाग्य सूर्य पर्वत के नाम से जाना जाता है। मनुष्य की प्रसिद्धि हुई, मनुष्य की पर्सनालिटी हुई, इससे जुड़ा हुआ होता है। और जिन लोगों की हथेली में सूर्य पर्वत दूसरे पर्वतों की अपेक्षा अधिक उभरा हुआ हो, साफ-साफ दिखाई देता है, वे लोग जीवन में ऊंचे पद पर पहुंचते हैं और ऐसे लोगों को समाज में जबरदस्त प्रसिद्धि मिलती है। अगर ये उभार समान हो, थोड़ा कम हो, तो भी मनुष्य दार्शनिक होता है, बौद्धिक होता है, विद्वान होता है, राइटर होता है, वक्ता होता है, धर्म गुरु होता है। और यदि सूर्य क्षेत्र ये दबा हुआ हो तो मनुष्य मंद बुद्धि हो जाता है, उसको ख्याति नहीं मिलती। यदि सूर्य पर्वत विकसित होता है तो ये सफलता का सूचक होता है और अगर हाथ में सूर्य पर्वत नहीं है तो मनुष्य उपेक्षित जीवन, यानी कि बहुत ही गरीबी की रेखा, बहुत ही मतलब अननोन, वो जीवन दुनिया के लिए होता ही नहीं है, इस प्रकार का जीवन वो व्यतीत करता है। सुंदर और स्वस्थ होते हैं ऊंचे पर्वत वाले लोग, सूर्य पर्वत वाले लोग, और ज़्यादा उभरा हो तो आशावादी होते हैं, हर काम में पॉजिटिविटी देखते हैं, बहुमुखी प्रतिभावान होते हैं, बहुत सारे मल्टीटास्किंग जिनको कहते हैं, यूजुअली ये वही लोग होते हैं और यही इनको यशस्वी भी बनाता है। पूर्ण रूप से उन्नत होने पर, विकसित होने पर, आभा युक्त होने पर मनुष्य बहुत ही उच्च स्थान में पहुंचता है और ऐसा मनुष्य हंसमुख होता है, मित्रों में घुल मिलकर चलने वाला होता है। कला, साहित्य, इसमें रुचि होती है, सफल कलाकार होते हैं, श्रेष्ठ संगीतज्ञ होते हैं, यशस्वी चित्रकार होते हैं और इनमें ये प्रतिभा जन्मजात होती है, इनको सीखने की कोई ज़रूरत नहीं होती। व्यवहारिक दृष्टि से देखा जाए तो ये लोग ईमानदार होते हैं और वैभवशाली जीवन जीने के इच्छुक होते हैं। सफल व्यापारी भी बनते हैं, उत्तम आय वाले होते हैं और शुभ सूर्य पर्वत के कारण मनुष्य धार्मिक कार्यों में भी रुचि रखता है, कट्टरवादी नहीं होते, दूसरों की बात को सुनते हैं, समझते हैं और ये व्यक्ति यात्राएं भी बहुत करते हैं। दोस्तों, सूर्य पर्वत वाले जातक सामने वाले मन की था पा लेते हैं और हथेली में यदि सूर्य पर्वत विकसित हो तो मनुष्य श्रेष्ठ धन संपन्न बन जाता है। आकस्मिक धन की इनको प्राप्ति हो सकती है, रहन सहन इनका राजसी होता है, वैभवपूर्ण होता है और ऐसे व्यक्ति हृदय के बहुत कोमल होते हैं, बड़ी सहजता से तुरंत अपनी गलती को स्वीकार कर लेते हैं। सुलझे विचारों वाले प्रतिभा के धनी होने से अपना विरोध कर, कोई अगर उनका विरोध करता है तो वो सह नहीं पाते और मुंह पर स्पष्ट बात करके झगड़ा तक कर लेते हैं। ऐसे जातक कुछ कर गुजरने की क्षमता लिए हुए होते हैं। दोस्तों, अगर सूर्य पर्वत नहीं हो तो मंद बुद्धि या निरक्षर होता है इंसान और सौंदर्य के प्रति रुचि होते हुए भी उसमें सफलता प्राप्त नहीं कर सकता।
स्पष्ट रूप से जो विकसित सूर्य होता है उसमें आत्मविश्वास, सज्जनता, दया, उदारता, धन वैधव सभी कुछ उनमें होती है, लेकिन अगर यही सूर्य पर्वत चपटा हो जाए तो मनुष्य जीवन में मेहनत करते हुए थक जाता है। इसके बाद भी सफलता मिलने की संभावनाएँ कम होती है। माना जाता है जो जिनका सूर्य पर्वत कमज़ोर हो उनको अक्सर लू भी लगती है। दोस्तों जो भी है, अगर सूर्य पर्वत शनि की ओर झुका हुआ होता है तो ये मनुष्य एकांत प्रिय होता है, निराशावादी होता है और उसके पास सदैव धन की कमी बनी हुई रहती है। ऐसे जातक एक कार्य को पूर्ण करने से पहले दूसरे कार्य में लग जाते हैं और इस वजह से इनका कभी भी कोई काम पूर्ण नहीं होता। ये भाग्यहीनता की निशानी होता है और ज़रूरत से ज़्यादा अगर विकसित हो तो मनुष्य अत्यंत घमंडी हो जाता है, झूठी प्रशंसा करने वाला, फिजूल खर्ची और झगड़ालू होता है। ऐसे लोग जीवन में कभी भी पूर्ण सफलता नहीं पाते। यदि पर्वत, सूर्य पर्वत बुध की ओर झुका हुआ हो तो ऐसा व्यक्ति सफल व्यापारी होता है और धनवान होकर के समाज में मान सम्मान पा, पाता है। सूर्य पर्वत पर अगर ज़्यादा रेखाएँ हो तो मनुष्य बीमार रहता है। हर किसी की हथेली पर सूर्य रेखा होती भी नहीं, लेकिन अगर हो और वहाँ पर कुछ निशान हो तो ये मनुष्य को अति विशिष्ट और क्षमतावान बनाते हैं, प्रसिद्धि मान सम्मान दिलाते हैं। तो चलिए फटाफट बता देती हूँ कि सूर्य पर्वत पर कौन से शुभ निशान आपको बहुत स्पेशल बनाते हैं। अगर सूर्य रेखा आपकी हथेली पर हो और उससे कोई भी महीन रेखा कहीं से नहीं काट रही हो तो ये अति शुभ लक्षण होते हैं। ऐसा व्यक्ति समाज में ऊंचा पद प्राप्त करता है। संभव है किसी बड़े सरकारी पद पर जाए। इसके अलावा एक से अधिक अगर सूर्य रेखा हो तो वो भी बहुत विशिष्ट हाथों में होता है। हथेली पर एक से अधिक सूर्य रेखा का होना इस बात की ओर इशारा करता है कि मनुष्य समाज में अपने किसी अति विशिष्ट कार्य के लिए जाना जाएगा। सूर्य पर्वत क्षेत्र पर यदि तीन खड़ी रेखाएँ हो तो उसे भी बहुत लकी मानते हैं, और अगर ये रेखाएँ आड़ी हो, खड़ी रेखाएँ होनी चाहिए वो लकी होती है, अगर आड़ी रेखाएँ हो तो ये अच्छा नहीं माना जाता। ऐसी दशा अस्वस्थता यानी बीमारियों को प्रकट करती है। अगर सूर्य रेखा पर चक्र का निशान हो तो हर पर्वत पर शुभ नहीं माना जाता चक्र, लेकिन सूर्य पर्वत पर चक्र होना मनुष्य को प्रतिभावान बनाता है। ऐसा व्यक्ति जिस भी क्षेत्र में रहता है उसे विशेष सफलता मिलती है, सक्सेसफुल होता है, लकी होता है। अगर सूर्य पर्वत पर वृत्त का निशान हो, वृत्त एक दुर्लभ चिन्ह होता है जो सूर्य पर्वत पर बहुत ही कम हाथों में दिखाई जाता, दिखाई देता है, और इस जगह इस निशान का होना ये निश्चित करता है कि व्यक्ति कम समय में बहुत अधिक सफलता को प्राप्त करेगा। ऐसे लोग कभी भी जिंदगी में आर्थिक परेशानी का सामना करना ही नहीं पड़ता, और अगर करते भी हैं तो बहुत थोड़े समय के लिए इनके साथ ऐसा होता है।
अगर सूर्य पर्वत पर त्रिभुज यानी ट्रायंगल का निशान हो तो मनुष्य बहुत बुद्धिमान होता है। ऐसा व्यक्ति राजनेता बनता है या बड़ा नेता बनता है, कला का पारखी होता है, सिद्ध हस्त होता है और कभी-कभी संभव होता है बड़ा अभिनेता या अभिनेत्री बने। इस तरह का निशान, त्रिकोण का निशान होना मनुष्य के धनी होने की निशानी होती है और संभव है ऐसा व्यक्ति करोड़पतियों की सूची में अपना स्थान बनाता है। ऐसे व्यक्ति को पैतृक रूप से निर्धन या बहुत अधिक आर्थिक संपन्न ना भी हो तो ये अपने प्रतिभा के बल पर बहुत अधिक धन और प्रसिद्धि को कमाते हैं। दोस्तों, हथेली पर सूर्य का निशान एक दुर्लभ चिन्ह है और अगर इस पर सूर्य बना हुआ हो सूर्य पर्वत पर तो माना जाता है ये मनुष्य तेजस्वी होता है। इसलिए अगर हथेली पर सूर्य पर्वत उठा हुआ हो और वहाँ पर सूर्य का निशान हो तो मनुष्य जीवन में अपने हर प्रकार की सुख सुविधाओं को प्राप्त करता है। कभी किसी चीज़ की कमी नहीं होती, हर चीज़ कहते हैं ना, जो चाहेंगे सो मिलेगा, वो मनुष्य को मिलता है। तो दोस्तों, आज मैंने आप सबको बताया कि हमारे हथेलियों को देख करके, एक सूर्य पर्वत को देख करके आप जज कर सकते हैं कि आपके आने वाला समय कैसा है और अगर ये नीच में है या दबा हुआ है तो आप सूर्य का उपाय करें। सूर्य देवता की रोज नियमित रूप से आपको उपासना करनी चाहिए। सूर्य देवता को एक लोटा जल आपको ज़रूर अर्पित करना चाहिए। और आज संडे का दिन है तो एंजॉय करें, ढेर सारे फन के साथ थोड़ी थोड़ी बहुत अपने भविष्य को खुद जानने की चेष्टा करें। अपने फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन, बच्चे, सभी लोगों से ढेर सारा फन है, इसे ज़रूर शेयर करें। और हाथ की रेखाएं बिल्कुल सटीक भविष्यवाणियां तो नहीं करती, लेकिन इससे भविष्य के बारे में आप थोड़ा सा अंदाज़ा ज़रूर लगा सकते हैं। हाथ की रेखाएं और निशान को देखकर आप किसी भी शख्स के व्यक्तित्व के राज खोल सकते हैं और उस शख्स के भविष्य पर से रहस्य की चादर उठा सकते हैं। तो आप भी ट्राई कीजिए अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। खिलखिलाते रहें, मुस्कुराते रहें, सब्सक्राइब करके रखें ताकि आप और मैं आने वाले वीडियोस के थ्रू कनेक्टेड रह सकें। Love you all, take care, जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की।